नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। तो एनसीईआरटी क्लास सेवन तक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। आज जो है हम लोग क्लास एट की ज्योग्राफी वो स्टार्ट करने वाले हैं। तो क्लास एट की ज्योग्राफी काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसका जो फर्स्ट चैप्टर है वो है संसाधन यानी कि resource. ये काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है resource, और resource में आपको बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानकारी मिलेगी कि resource यानी संसाधन क्या होते हैं, संसाधन कितने प्रकार के होते हैं, और इसमें खास करके कि human resource भी आएगा जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों ये चैप्टर बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसलिए आप इसको पूरा ज़रूर देखिएगा। तो आइए देखते हैं संसाधन। इसमें एनसीईआरटी में थोड़ा सा स्टोरी बना करके चीज़ों को समझाता है ताकि बच्चे अच्छे से समझ सकें। तो हम भी थोड़ा सा थ्रू स्टोरी जाने की कोशिश करेंगे और आप लोग भी थोड़ा सा इसको जो है ऐसे ही बाय स्टोरी समझने का प्रयास कीजिए। मोना और राजू ये जो है घर साफ करने में अपनी अम्मा की मदद कर रहे थे। इन सभी चीज़ों को देखो, जैसे कि कपड़े, बर्तन, अनाज, कंघा, शहद की बोतल, किताबें, इनमें से प्रत्येक क्या हैं, उपयोगी हैं। मोना ने कहा इसलिए ये महत्वपूर्ण है, उपयोगी हैं इसलिए ये महत्वपूर्ण हैं। तो अम्मा ने कहा कि ये क्या हैं, संसाधन है। अम्मा ने कहा फिर कि ये संसाधन है। तो अब प्रश्न आता है कि संसाधन क्या है। तो अम्मा ने राजू से प्रश्न पूछा। अम्मा ने बताया प्रत्येक वस्तु जिसका उपयोग आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया जा सकता है वह क्या है, संसाधन है। तो ये दोस्तों हो जाता है आपका परिभाषा कि संसाधन किसे कहते हैं। प्रत्येक वस्तु जिसका उपयोग आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया जा सकता है उसे हम क्या कहते हैं, संसाधन कहते हैं। यानी कि अब जो है आप अपने आसपास सारी चीज़ों को देखिए, जितनी भी चीज़ें आपकी आवश्यकताएं पूरी करती हैं वो सभी चीज़ें क्या हैं, एक संसाधन हैं। तो अब आप संसाधन के बारे में थोड़ा सा ज़रूर समझ गए होंगे। आगे देखते हैं, अपने चारों ओर देखिए और निरीक्षण कीजिए। जैसे कि प्यास लगने पर आप जल पीते हैं, अपने घर में आप विद्युत का उपयोग करते हैं, स्कूल से घर पहुंचने के लिए आप रिक्शे का प्रयोग करते हैं, पढ़ने के लिए आप पाठ्य पुस्तक का प्रयोग करते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या हो गई, संसाधन हो गई। ठीक है, आपके पिता ने आपके लिए नाश्ता तैयार किया है। उन्होंने जिन ताज़ी सब्जियों का उपयोग किया वो भी क्या है, एक संसाधन है, क्योंकि वो आपकी आवश्यकताओं को पूरा कर रहे हैं। तो जितनी भी चीज़ें जो उपयोगी हैं और आपकी आवश्यकताओं को पूरा करते हैं दोस्तों, वही संसाधन हैं। तो आपके आसपास या आपके हाथ में इस समय जो मोबाइल फ़ोन है वो भी क्या कर रहा है, आपकी आवश्यकता को पूरी कर रहा है, तो वो भी क्या है, एक संसाधन है। जल हो गया, विद्युत हो गया, रिक्शा हो गया, सब्जियां हो गई, पाठ्यपुस्तक, ये सभी ऐसी चीज़ें हैं जो क्या हैं, उपयोगी हैं और इसलिए वे क्या हैं, संसाधन हैं। तो एक वस्तु अथवा पदार्थ की उपयोगिता अथवा प्रयोज्यता उसे एक संसाधन बना देती है। तो कोई भी वस्तु जिसकी उपयोगिता या प्रयोज्यता नहीं है वो संसाधन नहीं होता है। जैसे ही उस वस्तु का कोई उपयोगिता निकल आती है, उसका कोई प्रयोज्यता यानी किसी में प्रयोग कर लिया जाता है, तो तुरंत ही वो क्या बन जाता है, संसाधन बन जाता है। राजू अब जानना चाहता था कि कोई भी वस्तु संसाधन कैसे बन जाती है, ये जानना चाहा। तो अम्मा ने उसे बताया कि वस्तुएं उस समय संसाधन बनती हैं जब उनका कोई मूल्य होता है। तो यानी संसाधन बनने के लिए उसका मूल्य होना चाहिए। इसका प्रयोग अथवा उपयोगिता इसे मूल्यवान बनाते हैं। प्रयोग और उपयोगिता ही किसी वस्तु को उसका मूल्य प्रदान करते हैं। जैसे कि आप इस समय जो मोबाइल फ़ोन हाथ में लिए हैं, उसकी उपयोगिता उसकी उपयोगिता ही उसका मूल्य जो है निर्धारित करता है कि इसमें इतने इतनी सारी चीज़ें फंक्शन होंगी, आपके ये ये उपयोग में आ जाएगा, तो उसी हिसाब से उसका मूल्य भी निर्धारित किया जाता है। तो आप समझ गए होंगे कि प्रयोग अथवा उपयोगिता चीज़ों का मूल्य कैसे प्रदान करती है। सभी संसाधन मूल्यवान होते हैं, ये अम्मा ने उसको समझाया तो बच्चे को समझ में आया। मूल्य का अर्थ महत्व होता है। कुछ संसाधनों का आर्थिक मूल्य होता है जबकि कुछ संसाधनों का आर्थिक मूल्य नहीं होता है। उदाहरणार्थ जैसे कि धातुओं का आर्थिक मूल्य होता है, जैसे कि सोना चांदी हो गया, लोहा हो गया, इनका जो है एक आर्थिक मूल्य है, ठीक। लेकिन जब आप कहीं पर एक मनोरम भूदृश्य देखे, आपको देख करके अच्छा लगा, तो वो भी आपके उपयोग में आया। क्यों? क्योंकि वो आपको अच्छा लगा, वो आपके मन को शांति या खुशी प्रदान किया, तो उसका भी एक मूल्य है, यानी वो भी एक संसाधन है, लेकिन वो उसका आर्थिक मूल्य नहीं है। ठीक, परंतु ये दोनों संसाधन क्या होते हैं, महत्वपूर्ण होते हैं और मनुष्य की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। कुछ संसाधन समय के साथ आर्थिक रूप से मूल्यवान हो सकते हैं। ठीक है, जैसे कि अभी आपने कोई चीज़ जो है इन्वेंट किया, आपने कोई चीज़ सोचा या आपके दिमाग में कोई विचार आया, तो इस समय तो उसका मूल्य नहीं है, लेकिन आगे चलकर जब आप उस इन्वेंशन को मार्केट में लाएंगे या आप उस विचार को आप मार्केट में लाएंगे तो जैसे ही उसकी उपयोगिता शुरू होगी तैसे ही वो मूल्यवान हो जाएगी। जैसे यहाँ पर एज एग्जांपल दिया है कि मान लो दादी का कोई नुस्खा है, अभी उसका वाणिज्यिक मूल्य नहीं है, लेकिन जब वो पेटेंट करवा लेंगी और मेडिकल फर्म द्वारा जब वो फिर बेचा जाने लगेगा तो उसका क्या हो जाएगा, एक आर्थिक मूल्य हो जाएगा। अब इधर पेटेंट क्या होता है ये आपको छोटे से शब्दावली में ज़रूर बता दिया जाता है, ये NCERT की खासियत है। तो पेटेंट का तात्पर्य होता है आविष्कार पर एकमात्र अधिकार। तो जैसे किसी ने किसी चीज़ का आविष्कार किया तो वो उसे पेटेंट करा लेता है कि यानी ये जो खोज है, यानी ये जो इन्वेंशन है, ये हमारा ही है और इस पर हमारा ही अधिकार रहेगा, यानी बिना हमारी अनुमति के इसे कोई भी बना करके बेच नहीं पाएगा। तो इसे कहते हैं पेटेंट। अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं समय और प्रौद्योगिकी, ये दो महत्वपूर्ण कारक हैं जो पदार्थों को संसाधन में परिवर्तित कर सकते हैं। दोनों लोगों की आवश्यकताओं से संबंधित है। लोग स्वयं ही सबसे महत्वपूर्ण संसाधन हैं। लोग स्वयं ही सबसे महत्वपूर्ण संसाधन हैं। ये लोगों के विचार, ज्ञान, आविष्कार और खोज ही हैं और अधिक संसाधनों की रचना करते हैं। ठीक है, तो जो व्यक्ति है वो स्वयं ही अपने आप में एक महत्वपूर्ण संसाधन है, क्योंकि जो उसका विचार है, ज्ञान है, जब वो अप्लाई करता है तब एक प्रौद्योगिकी का विकास होता है और उसी प्रौद्योगिकी के माध्यम से कई सारी चीज़ें ऐसी हैं जो पहले संसाधन नहीं थे, लेकिन उस प्रौद्योगिकी के प्रयोग से और मानव ने अपने दिमाग और ज्ञान के बल पर उसे एक संसाधन के रूप में बदल दिया है। तो इसलिए मानव भी स्वयं एक महत्वपूर्ण संसाधन है। प्रत्येक खोज अथवा आविष्कार से बहुत से अन्य खोज एवं आविष्कार होते हैं, जैसे कि आग की खोज से खाना पकाने की पद्धति, एवं अन्य प्रक्रियाओं का प्रचलन हुआ। जब पहिए का आविष्कार से अंततः परिवहन की नवीनतम विधियों का विकास हुआ। जल विद्युत बनाने की प्रौद्योगिकी ने तेज़ी से बहते जल से ऊर्जा उत्पन्न करके एक महत्वपूर्ण संसाधन बना दिया है। आप जानते ही हैं प्रौद्योगिकी क्या होती है, ये शब्दावली में दिया है, जिसे हम टेक्नोलॉजी बोलते हैं। तो किसी कौशल करने अथवा वस्तु बनाने में नवीनतम ज्ञान का अनुप्रयोग ही प्रौद्योगिकी है। कौशल करने अथवा वस्तु बनाने में नवीनतम ज्ञान का अनुप्रयोग क्या होता है, उसे हम प्रौद्योगिकी कहते हैं। तो इतनी चीज़ें आप लोग बहुत आसानी से समझ गए होंगे। अब यहाँ पर फिगर जो है आप इसको देखिए और कायदे से समझिए कि एक माँ है और एक बच्ची है। तो एक बहुत महत्वपूर्ण संसाधन कौन है? माँ है, और इसलिए मैं भी एक संसाधन हूँ, यानी दोनों एक दूसरे के उपयोगी हैं। ठीक है, तो ये दोनों एक दूसरे के क्या हो गए? संसाधन हो गए, यानी ये भी संसाधन है और ये भी संसाधन है। अब जो महत्वपूर्ण चीज़ हम लोग देखते हैं वो है संसाधनों के प्रकार। तो सामान्यतः संसाधनों को प्राकृतिक और मानव निर्मित और मानव तीन में वर्गीकृत किया जाता है। एक प्राकृतिक होता है और एक मानव निर्मित होता है और एक मानव स्वयं। तो ये तीन जो है प्रमुख संसाधन के प्रकार होते हैं। अब इन्हीं के बारे में हम लोगों को आगे पढ़ना है। प्राकृतिक संसाधन क्या होते हैं? जो संसाधन प्रकृति से प्राप्त होते हैं और उनका अधिक संशोधन ना करना पड़े और हम लोग प्रयोग में ले आते हैं, उसी को क्या कहते हैं? प्राकृतिक संसाधन कहते हैं। जैसे कि वायु है, वायु है और नदियाँ हैं, झील का जल है, मृदा है, खनिज हैं, ये सभी चीज़ें क्या हैं? ये सभी चीज़ें प्राकृतिक संसाधन हैं, क्योंकि इसको प्रकृति ने बनाया है और इसे हम डायरेक्ट जो है वो प्रयोग कर सकते हैं। इन संसाधनों में से बहुत से प्रकृति के निःशुल्क उपहार हैं और सीधे ही उपयोग में लाए जा सकते हैं। कुछ परिस्थितियों में प्राकृतिक संसाधन का सबसे अच्छी तरह उपयोग करने के लिए क्या करना पड़ता है कि हमें औजारों और प्रौद्योगिकी का प्रयोग की आवश्यकता होती है। विभिन्न समूहों में प्राकृतिक संसाधनों का वर्गीकरण उनके विकास, प्रयोग के स्तर, उद्गम, भंडार एवं वितरण के अनुसार किया जाता है। तो प्राकृतिक संसाधनों का जो वर्गीकरण है वो विकास, प्रयोग के स्तर, उद्गम, भंडार एवं वितरण के अनुसार किया जाता है, वो हम लोग आगे देखेंगे।
विकास और उपयोग। अब पहला हम देखते हैं कि विकास एवं उपयोग के आधार पर संसाधनों को दो वर्गों में रखा गया है। पहला वास्तविक संसाधन और दूसरा संभाव्य संसाधन। तो वास्तविक संसाधन वो संसाधन होते हैं जिनकी मात्रा हमें ज्ञात होती है, यानी कि रियल, यानी वास्तविक रियल resource जिनकी मात्रा हमें ज्ञात हो। जैसे कि जर्मनी के रूर प्रदेश के कोयले, इनकी मात्रा हमें कन्फर्मली पता है कि इतना है। पश्चिमी एशिया में खनिज तेल, इनकी भी मात्रा हमें पता है। और जिन संसाधनों का समय में इस समय उपयोग किया भी जा रहा हो। तो रूर, जर्मनी के रूर प्रदेश में जो कोयले हैं उसका भी हम लोग, उसको हमें पता है कि यहाँ पर कोयला है और उसको हम प्रयोग भी कर रहे हैं। तो ये हो गए वास्तविक। महाराष्ट्र में दक्कन पठार में काली मिट्टी के भरपूर निक्षेप, ये भी हमें पता है और इसका हम इस समय प्रयोग भी कर रहे हैं। तो जितने भी संसाधन हैं उनकी मात्रा यदि हमें पता है और उनका इस समय हम प्रयोग भी कर रहे हैं तो उनको हम क्या कहते हैं, वास्तविक संसाधन कहते हैं। अब आइए देखते हैं कि संभाव्य संसाधन क्या होते हैं। तो संभाव्य संसाधन वे होते हैं जिनकी संपूर्ण मात्रा ज्ञात नहीं हो सकती और इस समय इनका प्रयोग भी नहीं किया जा रहा है। तो इसमें इसमें केवल इतना अंतर है कि इनकी मात्रा ज्ञात होती है और इस समय प्रयोग भी किया जा रहा है, और इनकी मात्रा ज्ञात नहीं हो सकती और इनका प्रयोग भी इस समय नहीं किया जा रहा है। इन संसाधनों का उपयोग भविष्य में किया जा सकता है। जो संभाव्य हैं, यानी कि संभावना है कि भविष्य में हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी आ जाएगी जिससे कि हम इनका प्रयोग कर पाएंगे। अब आइए और आगे देखते हैं कि संभवतः इन संसाधनों को आसानी से प्रयोग करने के लिए पर्याप्त रूप से जो है वो उन्नत नहीं है। जैसे कि लद्दाख में पाया गया यूरेनियम क्या है, एक संभाव्य संसाधन का एक उदाहरण है जिसका उपयोग भविष्य में किया जा सकता है, लेकिन इस समय अभी हमारे पास ऐसी टेक्नोलॉजी नहीं आई है जिससे कि हम लद्दाख में पाए जाने वाले यूरेनियम का अभी प्रयोग कर सकें। ठीक, अब आइए देखते हैं कि 200 वर्ष पूर्व जैसे कि ये तीव्र गति से पवनें चलती थीं तो वो उस समय एक संभाव्य संसाधन थी कि तीव्र गति की पवन चल रही हैं तो इस इसका यूज या इसका उपयोग जो है वो किसी के हित में किया जा सकता है। तो ये 200 साल पहले क्या रही होंगी, संभाव्य रही होंगी, लेकिन आज के समय में हम उसका जो है प्रयोग कर रहे हैं, तो यानी वो क्या हो गया, आज के समय में वो वास्तविक संसाधन है। नीदरलैंड के पवन फार्मों में पवन चक्की के प्रयोग से ऊर्जा उत्पन्न की जा रही है। इस प्रकार पवन फार्म हम तमिलनाडु के नागरकोइल और गुजरात के तट पर भी देखे जा सकते हैं। तो ये हो गया कि वास्तविक संसाधन और संभाव्य संसाधन। अगला जो आता है वो उत्पत्ति के आधार पर संसाधनों को अजैव और जैव संसाधनों में बांटा जा सकता है। अजैव मतलब निर्जीव वस्तुएं होती हैं और जैव मतलब सजीव होते हैं। तो जैसे कि मृदा हो गई, चट्टानें हो गई, खनिज हो गई, ये सभी क्या होती हैं, अजैव संसाधन हैं। परंतु जैसे कि पौधे हो गए और जंतु हो गए, तो ये सभी क्या हैं, जैव संसाधन हैं। तो मृदा, चट्टानें, खनिज जिनमें जान नहीं होता है, जीव नहीं होता है, निर्जीव होते हैं, उन्हें हम अजैव, जिनमें जीव ना हो अजैव, और जिनमें जीव हो उसे हम जैव या सजीव कहते हैं। तो सिंपल सी बात है। प्राकृतिक संसाधनों को विस्तृत रूप से फिर हम नवीकरणीय और अनवीकरणीय, ये काफ़ी महत्वपूर्ण है, नवीकरणीय संसाधन और अनवीकरणीय संसाधनों में विभाजित करते हैं। तो नवीकरणीय जानते हैं कि ऐसे संसाधन जो शीघ्रता से नवीकृत अथवा पुनः पूरित हो जाते हैं, शीघ्रता से नवीकृत अथवा पुनः पूरित हो जाते हैं। इनमें से कुछ असीमित हैं, उन पर मानवीय क्रियाओं का प्रभाव नहीं होता, जैसे कि सौर ऊर्जा और पवन ऊर्जा। तो ये नवीकरणीय हैं और ये असीमित भी हैं। तो नवीकरणीय में भी दो टाइप के होते हैं, एक सीमित होते हैं और दूसरा असीमित होता है। तो जैसे कि सौर ऊर्जा हो गया और पवन ऊर्जा हो गया, ये सब असीमित हैं, इनका आप जितना प्रयोग कर पाओ ये कभी कम होने वाले नहीं हैं कि हमने इतना सौर ऊर्जा का प्रयोग कर लिया तो सौर ऊर्जा घट गया, ऐसा नहीं होता है। लेकिन कुछ नवीकरणीय संसाधन हैं जैसे कि जल हो गया, मृदा हो गया और वन हो गया, अगर इनका लापरवाही से प्रयोग किया गया तो उनका भंडार जो है प्रभावित हो सकता है। जल एक असीमित नवीकरणीय संसाधन प्रतीत होता है, फिर भी जल की कमी और प्राकृतिक जल स्रोतों का सूखना आज विश्व के बहुत से भागों में एक बड़ी समस्या बनी हुई है।
संसाधन का भंडार, यह उपयोग के लिए संसाधन की उपलब्ध जो है वो मात्रा होती है। तो साइड में छोटी छोटी शब्दावलियाँ दी गई हैं, आप लोग इनको भी ज़रूर ध्यान से देखिए। अनवीकरणीय संसाधन क्या होते हैं? वे संसाधन जिनका भंडार सीमित है और भंडार के एक बार समाप्त होने के बाद उसके नवीकृत अथवा पुनः पूरित होने में हजारों वर्ष लग सकते हैं। तो ऐसे को हम क्या कहते हैं? अनवीकरणीय संसाधन। यह अवधि मानव जीवन की अवधि से बहुत अधिक है। इस प्रकार के संसाधन क्या कहलाते हैं? अनवीकरणीय कहलाते हैं। अब कोयला, पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस, इसके क्या हो गए? एग्जाम्पल हो गए कि इनके भंडार सीमित हैं और इनका जो पुनः पूरित होने में कई हज़ार वर्ष जो है लग जाते हैं। जैसे कि कोयला और पेट्रोलियम जो बना है वो हज़ारों वर्ष जो हज़ारों वर्ष जो है इसके बनने में लगे हैं, तब जा कर के बना है। अगर हम इनका जो है सावधानी पूर्वक प्रयोग नहीं करेंगे तो ये ख़त्म हो जाएंगे और फिर चूँकि हज़ारों वर्ष लग जाते हैं तो मानव के जीवन से बहुत ज़्यादा है, तो कई सारी पीढ़ियाँ जो है चली जाएंगी, तब वो फिर पुनः चक्रित होकर के आ पाएगा। संसाधनों के वितरण के आधार पर वितरण के आधार पर सर्वव्यापक और स्थानिक हो सकते हैं। तो सर्वव्यापक यानी ऐसे संसाधन जो सभी जगह पाए जाते हैं, जैसे कि वायु जिसे हम सांस लेते हैं, ये सर्वव्यापक है, यानी कि पूरे धरती पर पाया जाता है। लेकिन वे संसाधन जैसे कि कुछ निश्चित स्थानों पर पाए जाते हैं, वे क्या कहलाते हैं? स्थानिक कहलाते हैं। जैसे कि तांबा हो गया, लौह अयस्क हो गया, तो ये किसी किसी क्षेत्रों में स्पेशली पाए जाते हैं, सारी जगह नहीं पाए जाते हैं। प्राकृतिक संसाधनों का जो वितरण है वो भूभाग, जलवायु, ऊंचाई जैसे अनेक भौतिक कारकों पर निर्भर करता है। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है। यानी जो प्रकार प्राकृतिक संसाधन हैं इनका जो वितरण है वो किस पर निर्भर करता है? तो भूभाग पर, जलवायु पर, ऊंचाई पर, ऐसे अनेक भौतिक कारण हैं जिन पर यह निर्भर करता है। पृथ्वी पर इन कारकों में भिन्नता होने के कारण संसाधनों का वितरण असमान है। तो अगर आपके एग्जाम में या कोई क्वेश्चन आ जाता है कि संसाधनों का वितरण पृथ्वी पर असमान क्यों है, क्योंकि जो पृथ्वी पर भौतिक कारक हैं या जो भौतिक उच्चावच हैं उनमें असमानता है और भूभाग, जलवायु, ऊंचाई जैसे कई कारकों पर यह निर्भर करता है, इसलिए पृथ्वी पर असमान रूप से इसका वितरण है। तो आइए अब नेक्स्ट देखते हैं मानव निर्मित संसाधन। अभी तक हम लोगों ने प्राकृतिक संसाधन के बारे में देखा, अब मानव निर्मित संसाधन के बारे में देखेंगे। तो कभी-कभी जो प्राकृतिक पदार्थ है तब संसाधन बन जाता है जब उनका मूल रूप बदल दिया जाता है। जैसे कि लौह अयस्क। तो लौह अयस्क कोई संसाधन है? बिल्कुल नहीं है, क्योंकि लौह अयस्क हमारे किसी काम का नहीं है। तो लौह अयस्क को तब तक संसाधन नहीं था जब तक उसे लोहा नहीं बना दिया गया। तो लौह अयस्क हमारे लिए संसाधन नहीं था, लेकिन प्रौद्योगिकी जो है वो विकसित हुई और उसके माध्यम से हम लोगों ने लौह अयस्क से लोहा बनाना सीख लिया। तो जब लोहा बना दिया तो वो हमारे प्रयोग में आ गया, यानी लोहा क्या हो गया, संसाधन बन गया। ठीक, बनाया किसने? मानव ने बनाया, तो इसलिए ये मानव निर्मित संसाधन कहलाता है। उपयोग कहाँ करते हैं? पुल बनाने में, सड़क में, मशीन में, वाहन बनाने में, इन सारी चीज़ों में इसका प्रयोग करते हैं, जो मानव निर्मित संसाधन के नाम से जाने जाते हैं। तो प्रौद्योगिकी भी एक मानव निर्मित संसाधन है, यानी जो प्रौद्योगिकी है, टेक्नोलॉजी, इसको कौन बनाया है? मानव ने ही बनाया है, तो ये भी एक मानव निर्मित संसाधन है। इसलिए हम जैसे लोग प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करके मानव निर्मित संसाधन बनाते हैं, मोना ने समझाते हुए कहा। हाँ, राजू ने अपनी स्वीकृति में सिर हिलाया। ये चीज़ें मुझे समझ में आ गई और आपको भी समझ में ज़रूर आ गया होगा। अब नेक्स्ट हम लोग देखेंगे मानव संसाधन, human resource, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। लोग और अधिक संसाधन बनने के लिए प्रकृति का अच्छा उपयोग तभी कर सकते हैं जब उनके पास ऐसा क्या हो, ज्ञान हो और कौशल हो तथा प्रौद्योगिकी उपलब्ध हो। ठीक है, इसलिए मनुष्य क्या है, एक विशिष्ट प्रकार का संसाधन है। अतः लोग क्या हैं, मानव संसाधन हैं। शिक्षा और स्वास्थ्य लोगों को बहुमूल्य संसाधन बनने में मदद करता है। शिक्षा और स्वास्थ्य, तो शिक्षा के माध्यम से देखते हैं हम लोग चीज़ें सीखते हैं, जैसे कि इंजीनियरिंग करते हैं और डॉक्टरी करते हैं, तो शिक्षा के माध्यम से ही हमारे अंदर ज्ञान आता है, स्किल आता है, कौशल आता है, जिससे हम और अधिक उपयोगी बन सकते हैं। तो हमारा उपयोगी बनना ही क्या होता है, संसाधन में परिवर्तित होना। अभी हम लोगों ने आगे देखा कि जो वस्तु हमारे लिए उपयोगी है वही क्या होता है, संसाधन होता है। तो जितना हम उपयोगी बनते जाएंगे उतना ही हम एक विशिष्ट प्रकार का संसाधन बनते जाएंगे। तो ये सब कैसे संभव होता है? शिक्षा के माध्यम से, ज्ञान के माध्यम से और स्वास्थ्य के माध्यम से। तो शिक्षा और ज्ञान के माध्यम से ही मनुष्य ने क्या किया है कि एक प्रौद्योगिकी डेवलप की है, यानी टेक्नोलॉजी बनाई है, और उस टेक्नोलॉजी के माध्यम से कई सारी प्रकृति में ऐसी वस्तुएं थीं जो संसाधन नहीं थीं, उनको संसाधन के रूप में जो है वो बदला गया। ठीक है, किसके माध्यम से? मानव संसाधन और प्रौद्योगिकी के माध्यम से। तो अधिक संसाधनों के निर्माण में समर्थ होने के लिए कौशल में सुधार करना मानव संसाधन विकास कहलाता है, यानी कि human resource development. तो human resource development क्या होता है? कौशल में सुधार। तो अभी देख रहे होंगे हमारे भारत में एक मानव संसाधन विकास मंत्रालय जो है ये अलग से बनाया गया है और उसका काम क्या है कि मानव संसाधन का विकास करना, और तमाम सारी चीज़ें चल रही हैं। स्किल डेवलपमेंट, सबको कौशल सिखाए जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि वे एक अच्छा जो है मानव संसाधन बन सकें। मानव संसाधन से तात्पर्य लोगों की संख्या और योग्यता से है। लोगों की संख्या और योग्यता से है। यद्यपि मानव का संसाधन बनाने के संदर्भ में लोगों को मतभेद है, इतना होते हुए भी इस तथ्य से इनकार नहीं किया जा सकता कि मूलतः मनुष्य की योग्यताएं हैं। ठीक है, भौतिक पदार्थों को मूल्यवान संसाधन बनाने में सहायता करती हैं। तो वो मनुष्य की योग्यताएं ही हैं जो भौतिक पदार्थों को मूल्यवान संसाधन बनाने में सहायता करती हैं। इसलिए जो है मानव एक महत्वपूर्ण संसाधन है। अब पिक्चर के माध्यम से देखेंगे, सूखे के कारण फसलों का विनाश, क्या मैं इस समाधान क्या मैं इसका समाधान निकाल सकती हूँ? तो ये बोल रही है हाँ, क्यों नहीं, बिल्कुल निकाल सकते हैं। तो इन्होंने क्या किया कि इसका जो है समाधान निकाला।
यह सब ज्ञान, शिक्षा और कौशल के कारण ही संभव हो पाया। किसके कारण? ज्ञान, शिक्षा और कौशल के कारण संभव हुआ कि हम इसका समाधान निकाल पाए। तो पढ़ें एवं मनन करें में आप लोग देखेंगे कि मनुष्य एक दूसरे पर निर्भर है। जैसे किसान सभी के लिए अन्न उपजाते हैं और जो वैज्ञानिक हैं वो कृषि से जुड़ी विभिन्न समस्याओं का समाधान और अन्न उत्पादन बढ़ाने के लिए उपाय खोजते रहते हैं। तो हम उनके लिए अन्न उपजाते हैं और वो हमारे लिए अच्छी अच्छी प्रौद्योगिकी का विकास करके हमें देते हैं ताकि अधिक अन्न उपजाया जा सके। तो एक दूसरे पर हम लोग निर्भर रहते हैं। अब हम लोग अगला देखेंगे संसाधन संरक्षण यानी resource कंजर्वेशन हम लोग कैसे कर सकते हैं। तो मोना ने एक बुरा सपना देखा कि पृथ्वी पर सारा जल सूख गया। सोचिए अगर पृथ्वी पर सारा जल सूख जाएगा तो क्या होगा। सारे पेड़ कट गए, ना तो कहीं छाया है, ना तो खाने पीने की चीज़ है, लोग परेशान हैं, चारों तरफ भोजन और छाया की तलाश में घूम रहे हैं। उसने अपनी माँ को सपने के बारे में बताया और फिर पूछा कि अम्मा क्या यह सच में हो सकता है? तो अम्मा ने कहा हाँ बिल्कुल हो सकता है, यदि हम नवीकरणीय संसाधनों के प्रति सतर्क नहीं रहते हैं तो ऐसा बिल्कुल हो सकता है। तो हमें इसलिए नवीकरणीय संसाधनों के प्रति क्या होना पड़ेगा, सतर्क रहना पड़ेगा और उसका जो है सतर्कता के साथ प्रयोग करना पड़ेगा। तो अगर हम नवीकरणीय संसाधनों का सतर्कता से प्रयोग नहीं करेंगे तो निश्चय ही समाप्त हो सकते हैं। अब जो है राजू ने पूछा कि इसके लिए क्या किया जा सकता है, तो इसके लिए यही किया जा सकता है कि संसाधनों का सतर्कतापूर्वक उपयोग करना। संसाधनों का सतर्कतापूर्वक उपयोग करना ही क्या होता है, संसाधन संरक्षण कहलाता है। यानी जितने भी हमारे पास संसाधन हैं उसका सतर्कतापूर्वक आप उपयोग करिए और उन्हें नवीकरण के लिए समय दीजिए, यही क्या होता है, संसाधन संरक्षण कहलाता है। ठीक, तो आप इसको कायदे से समझिए। संसाधनों का उपयोग करने की आवश्यकता और भविष्य के लिए उनके संरक्षण में संतुलन बनाए रखना, ये क्या कहलाता है, सतत पोषणीय विकास, सस्टेनेबल डेवलपमेंट। ये बहुत फेमस है आजकल जो है सतत पोषणीय विकास पर नेशन वाइड और इंटरनेशनल वाइड ये पूरी जो है चर्चा लगातार चल रही है कि सतत पोषणीय विकास कीजिए, यानी कि जो हमारे पास इस समय संसाधन है उसका हम सतर्कतापूर्वक उपयोग करें और उसको भविष्य के लिए उसका संरक्षण करें और उसका संतुलन बनाए रखें। ऐसा नहीं है कि जितने भी संसाधन हैं वो सब हमारे ही लिए हैं, सबका प्रयोग कर लो और ख़त्म कर लो, ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। इस समय जो संसाधन हैं उसका हम सतर्कता से प्रयोग करें और उसमें संतुलन बनाए रखें, यानी कि उसे नवीकरण होने के लिए समय प्रदान करें और भविष्य के लिए भी उसको संरक्षित रखें कि हमारी जो आगे आने वाली पीढ़ी है उसके भी काम ये आएगा। तो इसी को क्या कहा जाता है, सतत पोषणीय विकास, यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट। अब देखिए, संसाधनों के संरक्षण के अनेक तरीके हैं। प्रत्येक व्यक्ति उपभोग को कम करके वस्तुओं के पुनः चक्रण और पुनः उपयोग द्वारा योगदान दे सकता है। अंततः यह एक विभिन्नता बनाता है क्योंकि सभी जीवन एक दूसरे से जुड़े हैं। तो जो संसाधन है उसका हम थोड़ा सा कम प्रयोग करके और उसके नवीकरण के लिए यदि हम समय देते हैं तो ये भी क्या है, एक संसाधन संरक्षण है। सतत पोषणीय विकास क्या होता है, यानी कि संसाधनों का सावधानी पूर्वक उपयोग ताकि न केवल वर्तमान पीढ़ी अपितु भावी पीढ़ियों की आवश्यकताएं भी पूरी होती रहें, उसी को हम सतत पोषणीय विकास कहते हैं। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है, आप लोग इसको जो है सुनहरे अक्षरों वाले में ज़रूर नोट करिएगा कि सतत पोषणीय विकास क्या होता है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। अब इसमें थोड़ी सी कहानी और है। उस शाम बच्चों और उनके मित्रों ने पुराने समाचार पत्रों और व्यर्थ वस्त्रों और बांस की डंडियों से लिफाफे और खरीदारी के लिए थैले बनाए। इतनी चीज़ें बनाई। मोना ने कहा कि हम इन वस्तुओं में से कुछ वस्तुएं उन परिवारों को देंगे जिन्हें हम जानते हैं। तो मुस्तफ़ा ने कहा, अपने संसाधनों को बचाना और अपनी पृथ्वी को सजीव रखना यह एक बहुत अच्छा कार्य है। यानी कि जो हमारे संसाधन हैं, अब जैसे कि समाचार पत्र थे, व्यर्थ वस्त्र थे और बांस की डंडी थी, इन सभी का क्या किया गया, एक रीयूज किया गया। और रीयूज कर करके जिनको इन सभी वस्तुओं की आवश्यकता है उनको क्या किया गया, दिया गया। तो ये क्या है, एक प्रकार का संसाधन संरक्षण ही है। ठीक है, तो जेसी ने कहा कि मैं बहुत ही सतर्क रहूँगी कि कागज़ व्यर्थ ना हो। उसने स्पष्ट किया कि कागज़ बनाने के लिए बहुत से पेड़ों को काट दिया जाता है, यानी कागज़ किससे बनते हैं? पेड़ों से बनते हैं। तो पेड़ कागज़ बनाने के लिए बहुत से पेड़ों को क्या किया जाता है? काट दिया जाता है। मैं ध्यान रखूँगा कि मेरे घर में विद्युत व्यर्थ ना हो। मुस्तफ़ा ने फिर ज़ोर से कहा कि विद्युत जल और कोयले से मिलती है। मैं विश्वास दिलाता हूँ कि घर में जल बेकार नहीं होगा। तो इस प्रकार से क्रियाकलाप के माध्यम से जो है ये बच्चे आपस में एक संसाधन संरक्षण के बारे में जानकारियाँ प्रदान कर रहे हैं कि कैसे जो है आप लोग संसाधनों का संरक्षण कर सकते हैं। तो आगे देखेंगे इसमें हमारा पृथ्वी नहीं, नेक्स्ट देखेंगे। जल की एक एक बूंद मूल्यवान है, आशा ने कहा। बच्चों ने कहा हम सब मिलकर अंतर ला सकते हैं। यह कुछ कार्य मोना, राजू और उनके मित्रों ने किए हैं। आपका क्या विचार है? तो मेरा भी विचार है, बिल्कुल हम भी वैसा ही करेंगे, अपने संसाधन का हम लोग संरक्षण करेंगे। तो आप संसाधन संरक्षण में कैसे मदद करने जा रहे हैं? हमारी पृथ्वी और इस पर निवास करने वाले लोगों का भविष्य पेड़ पौधों और परितंत्र की सुरक्षा संरक्षण से जुड़ा हुआ है। अब यह सुनिश्चित करना हमारा कर्तव्य हो जाता है कि सभी नवीकरणीय संसाधनों के उपयोग जो हैं वो सतत पोषणीय हों। सतत पोषणीय आपको पीछे बता दिया गया। पृथ्वी पर जीवन की विविधता जो है वो संरक्षित की जाए और प्राकृतिक पर्यावरणीय तंत्र की हानि को कम से कम किया जाए। तो ये जो तीन पॉइंट है ये बहुत इम्पोर्टेंट है, की फैक्टर है जो है वो संसाधन संरक्षण का। तो इस प्रकार से दोस्तों ये हमारा एक महत्वपूर्ण चैप्टर संसाधन वो समाप्त हुआ। अब हम लोग इसके प्रश्नों पर थोड़ा सा नज़र डालते हैं और देखते हैं कि हमने अभी तक क्या पढ़ा। तो पहला क्वेश्चन है, जैसे हम लोग देख रहे हैं कि पृथ्वी पर संसाधन असमान रूप से क्यों वितरित हैं। तो जब ये चीज़ें आई थीं तो हमने उस समय जोर दे करके कहा था कि आप लोग इसको बहुत ध्यान से पढ़िए। क्यों?
क्योंकि जो पृथ्वी है, पृथ्वी जो संसाधन हैं वो भूभाग, जलवायु, ऊंचाई और अनेक भौतिक कारकों पर क्या करते हैं, निर्भर करते हैं। पृथ्वी पर इन कारकों की भिन्नता होने के कारण ही जो है संसाधन असमान रूप से वितरित होते हैं। ठीक है, संसाधन संरक्षण क्या है? तो हमने अभी पढ़ा कि संसाधनों का सावधानी पूर्वक यानी सतर्कता पूर्वक जो है उपयोग करना और उन्हें नवीकरण होने के लिए समय देना ही क्या होता है, संसाधन का संरक्षण होता है। मानव संसाधन महत्वपूर्ण क्यों है? तो मानव संसाधन महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि मानव की योग्यताएं जो होती हैं वही भौतिक पदार्थों को मूल्यवान संसाधन बनाने में सहायता करती हैं। ये हम लोगों ने पीछे पढ़ा भी। सतत पोषणीय विकास क्या है? तो इसको मैंने बहुत अच्छे से और बहुत ही स्ट्रिक्टली बताया था कि आप लोग इसे नोट करिए। तो सतत पोषणीय विकास यानी कि संसाधनों का उपयोग हम इस प्रकार करें कि जो हमारी वर्तमान पीढ़ी है वो भी और आने वाली जो पीढ़ी है उसके भी काम आ सके। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, सतत पोषणीय विकास। अब नेक्स्ट जो है वो सही उत्तर पर आपको निशान लगाना है। निम्नलिखित में से कौन संसाधन को निर्धारित नहीं करता है? तो संसाधन को निर्धारित नहीं करता है तो कौन सा नहीं करता है? कौन सा नहीं करता है? मात्रा, उपयोगिता और मूल्य करता ही है, ये हम लोगों ने पढ़ा। निम्नलिखित में से कौन सा मानव निर्मित संसाधन है? तो झरने का जल तो प्राकृतिक है और उष्णकटिबंधीय वन भी प्राकृतिक है। कैंसर का उपचार ये किसने? मानव ने बनाया, तो ये मानव निर्मित है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। जैव संसाधन किससे व्युत्पन्न होते हैं? तो जीव जंतुओं से। जैव मतलब क्या होते हैं? जीवित, तो वो जीव जंतुओं से होते हैं। निम्नलिखित में अंतर स्पष्ट कीजिए। तो संभाव्य और वास्तविक संसाधन क्या हैं? तो अभी हम लोगों ने देखा कि संभाव्य वो होते हैं जिनकी मात्रा हमें ज्ञात नहीं हो सकती और उसका इस समय हम प्रयोग भी नहीं कर रहे होते हैं, तो उसको क्या कहते हैं? संभाव्य। वास्तविक क्या होती है? जिनकी मात्रा हमें ज्ञात होती है और उसका हम प्रयोग भी कर रहे होते हैं।
सर्वव्यापक क्या होती है? जो पूरे पृथ्वी पर सब जगह समान पाई जाती है, जैसे कि वायु। और स्थानिक क्या होते हैं? जो किसी विशेष प्लेस पर पाई जाती है, जैसे कि लोहा, तांबा और कोई खनिज हो किसी विशेष प्लेस पर पाया जाए और दूसरी जगह ना पाया जाए। एक है रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए न उबरे मोती मानुष चून। अब इस पंक्ति में जो है इन्होंने किस प्रकार के संसाधन की ओर संकेत किए हैं, तो इसके बारे में आप सोचिए और जो है वो अपने आप से थोड़ा बहुत लिखने का प्रयास कीजिए। अब एक पत्थर है और उपयोग और उपयोगिता, तो इसमें बताया गया है कि एक पत्थर का उपयोग किस किस चीज़ों में हम लोग कर सकते हैं। अब एक यहाँ पत्ती दिया है और पत्ती का उपयोग हम लोग कहाँ कहाँ कर सकते हैं वो आप लोग अपने आप से सोचिए। और इसमें और भी सारी चीज़ें दी गई हैं कि एक गत्ते का उपयोग आप कर सकते हैं और प्रयोग कहाँ होगा वो आपको लिखना है। टहनी का उपयोग कहाँ कर सकते हैं और उसकी उपयोगिता क्या होगी ये भी आपको लिखना है। तो नेक्स्ट चैप्टर जो है दोस्तों वो भूमि, मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीव संसाधन, ये बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है, यानी बहुत ही इम्पोर्टेंट। इसको पढ़ने के बाद लगेगा कि हाँ हमने बहुत चीज़ें सीख ली हैं और इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन जो है वो हमें देखने को मिले हैं। और।